तेस्टी यामी अस्सलामुलाइकाम कैसे हैं आप साब कुकनॉलजी में खुश्रामदीद आज मैं आपके लिए बहुत सी डिफरेंट रेस्पी लेके आई हूँ मैं बनाऊंगी नूडल्स या मैगी के पकोड़े जो के मैं चिकन के साथ बनाऊंगी चाइनिस स्टाइल में होंगे बहुत ही क्रिस्पी बहुत ही टेस्टी और साथ में बनाऊंगी मैं चाइनिस बर्न चिली सॉस बहुत ही यम्मी स्पाइसी सॉस बनेगी वीडियो बहुत ही इंट्रस्टिंग होने वाली है एंड तक देखिएगा उबलते हुए पानी में मैगी नूडल से आड़ करने हैं किसी भी फ्लेवर के सिरफ एक दो मिनट तेज आंच पे बगा के इसको अलग करना है हमने सॉफ्ट नहीं करना जी देखें बस इतना ही लेकिं 50 ग्राम जिकन को इस तरह से मैंने बारी काट लिया है इसमें जाएगा आदा कप मैदा दो टेबल स्पून कॉन फ्लोर मैगी के साथ जो भी मसाला है वो एड़ करना है आदी चाए की चमच नमाक आड़ करूँगी आदी चाए की चमच ही काली मिरच एक खाने का चमच सिर्का एक खाने का चमच सोया सौस और थोड़ा सा पानी एड़ करके इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी अब इस स्टेज पर बॉइल नूडल्स एड़ किये खलके हाथ से अच्छे तरीके से मिक्स किया चाएनीज चिकन नूडल्स अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज चल्दी से कर लें और वीडियो को लाइक करें और नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकोन को भी प्रेस कर लें दो मिनट के बाद मैंने इनको पलट दिये बस दो-दो मिनट के बाद पलट पलट के कुक करना है जब तक के इनका बहुत प्यारा सा कलम गोल्डन ब्राउन ना हो जाए पकोड़ों के बाद मैं बनाऊंगी बर्ण चिली सॉस जो के इन पकोड़ों के साथ बहुत ही जबरदस कमबिनेशन है पकोडे चाइनी स्टाइल में हैं बहुत जादा स्पाइसी नहीं है जबके बर्ण चिली सॉस थोड़ी स्पाइसी और बहुती फ्लेवरफुल इसके साथ बेस्ट कॉम्बिनेशन है देखें जी बहुती प्यारा कलर आ गया है पकोडे बिल्गुल रेडी हो चुके हैं पैन में थोड़ा बटर एड़ किया इसको मेल्ट कर लेंगे इसमें जाएगी दो खाने के चमच धड़ा मिरच थोड़ा सा इसको मैं फ्राइ करूँगी स्मोकी फ्लेवर के लिए आदा खाने का चमच बारीक चॉप की हुई लेसन एड़ की इसको फ्राइ करूँगी खुश्बू आने तक तीन खाने का चमच चिली सॉस एड़ की और तीन खाने के चमच ही टोमेटो कैचप एड़ किया बस थोड़ा मिक्स करना है 32 जबर्दस बर्ण चिली सॉस स्मोकी फ्लेवर रैड़ी है 10 मिनट में देखें माशाला कैसे जबर्दस पकोड़े और सॉस रैड़ी हो चुकी है उमीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी कमेंट करके फीडबैक जरूर दीचेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिए आला हाफिज